रफैल विमान की खरीद में गड़बडी को लेकर विपक्ष लगातार सरकार पर हमला वर रही है। कॉंग्रिस के पूरवध्याक श्राउल गांधी रफैल की कीमतों को लेकर लगातार सरकार को खेरते रहे हैं। क्योंकि भारत ने 69,000 करोड रुपै में महज 36 रफैल विमान खरीदे हैं। रफैल की अधिक्तम स्पीड आपको पता दे 2130 किलो मीटर प्रती घंटा है और इसकी मारक शमता 3700 किलो मीटर तक है। रफैल के 75 फीसदी विमान हमेशा ओपरेशन के लिए तयार हैं और परमाणू हतियार ले जाने में सक्षम हैं। और इतना ही नहीं रफैल 24,500 किलो उठाकर ले जाने में सक्षम हैं। और 60 घंटे अतिरिक्ट उडांग की गारेंटी भी है। साथी मेटियर मिसाइल से भी लैस है और ये एक मिनट में 60,000 फुट की उचाई और साड़े चार जेनरेशन के ट्विन इंजन से लैस है। अफगानिस्तान और लिबिया में अपनी ताकत का प्रदर्शन कर चुका है और ये दो इंजन वाला लड़ाकू विमान जो भारती ये वायू सेना की पहली पसंद है हर तरह के मिशन में भेजा जा सकता है। आएगा ये। प्रदर्शन के लिए विमानों को उड़ाने के लिए किस तरह से रहेगी? ये वायू सेना की पाइलेट्स की जो ट्रेनिंग होती है सर वो? ये वायू सेना की पाइलेट्स की अपना सवान। ये पाइलेट्स के लिए वाय। ये वाय। ये वाय। ये वाय। ये वाय। ये वाय। जी जी तो आते अमिदुनिक हतियारों से लाहस विमान को हर परीके के मिशन पर भेजा जा सकता है उसके लिए जी जाती है वाई सेने के पाइलेट्स को हमारे साथ ब्रिगेडिया साथ जुड़े वो ते बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए